हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोग का पुनः एक बार फिर से वेलकम करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल Dream Classes पे। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों CHEMISTRY के इस अगले पार्ट को। तो पीछे वाले पार्ट में हम लोगों ने यहाँ तक देखिए पढ़ लिया था, ये वाला टॉपिक हम लोगों ने क्लियर कर लिया था जेनॉन डाइफ्लोराइड के गुणों के बारे में, ठीक है। INORGANIC CHEMISTRY का ये चल रहा है, लेसन फाइव का ये टॉपिक चल रहा था हमारा। तो आज हम लोग इस टॉपिक को पढ़ने के बाद हमारा ये लेसन फाइव क्लियर हो जाएगा। तो इस टॉपिक में हम लोग स्टार्ट करेंगे, देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे जेनॉन टेट्राफ्लोराइड, जिसके बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, F X E F four के बारे में, इसके गुणों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा। और क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लीजिए जल्दी से जल्दी, ठीक है। बहुत ही कम सीट अवेलेबल है वहाँ पे, तो जिसका कि फ़ी मात्र फोर नाइन्टी नाइन रखा गया हमारी टीम द्वारा। एक सरल सा फ़ी है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए आप लोगों को। चार सौ निन्यानवे में आपको सारी क्रैश कोर्स करवाई जाएगी, चाहे वो दसवीं या बारहवीं का कोई भी बच्चे हों, कोई भी बोर्ड के, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। टॉपिक में हमें पढ़ना है कि जेनॉन टेट्राफ्लोराइड के गुणों के बारे में, ठीक है। देखिए बारी बारी से इसके सभी गुणों को हम लोग कवर करेंगे। आइए आते हैं इसके पहले गुण के बारे में पढ़ते हैं कि जेनॉन टेट्राफ्लोराइड एक अस्थायी यौगिक है, परंतु यह जेनॉन डाइक्लोराइड की अपेक्षा कम अस्थायी होता है, ठीक है। जेनॉन टेट्राफ्लोराइड जो है वो यह एक वह एक अस्थायी यौगिक है, परंतु यह जेनॉन डाइफ्लोराइड के अपेक्षा कम अस्थायी होता है। दूसरा हमको इसमें जानना है हम लोगों को कि इसका द्रवणांक तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है। तीसरा टॉपिक इसमें जानना है कि यह हाइड्रोजन फ्लोराइड में विलेय होता है, ठीक है, मतलब घुल जाता है हाइड्रोजन फ्लोराइड में। और चौथा जानना है यह हाइड्रोजन द्वारा अवकृत होकर जेनॉन तथा हाइड्रोजन फ्लोराइड बनाते हैं, जैसा कि समीकरण में दिखाया गया है कि मतलब X E F four plus two H two, ठीक है। देखिए हाइड्रोजन द्वारा अवकृत होकर एक्स ई यानी xenon plus H F hydrogen fluoride four H F लगा दिया गया, संतुलित करने के लिए समीकरण को का निर्माण करता है। चलिए इसके पांचवें पांचवा जो गुण है जेनॉन टेट्राफ्लोराइड का, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि जेनॉन टेट्राफ्लोराइड का पांचवा गुण ये कहता है कि जेनॉन टेट्राफ्लोराइड जल के साथ अभिक्रिया करके जेनॉन ट्राईऑक्साइड बनाते हैं, और जो एक क्या है, विस्फोटक होता है। ये देखिए जेनॉन टेट्राफ्लोराइड जल के साथ अभिक्रिया कर रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए जेनॉन ट्राईऑक्साइड का निर्माण कर रहा है, जो है कि किसका काम करता है, विस्फोटक का काम। और यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन गैस भी मुक्त हो रहा है, ठीक है। तो ये इसका समीकरण हो गया, आप लोग अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके अगले टॉपिक पे। अब हम लोग पढ़ेंगे, देखिए दोस्तों हम लोग को अब जानना है जेनॉन हेक्साफ्लोराइड के बारे में, ठीक है। देखिए यहाँ वहाँ पे एफ फोर था तो टेट्रा हो गया था, और अब हम लोग का हेक्सा आ गया तो यहाँ पे सूत्र इसका एक्स ई एफ सिक्स हो गया, ठीक है। चलिए अब जानेंगे इसके टॉपिक को बारी बारी से, ठीक है, गुणों के बारे में। तो पहला इसमें जानना है कि एक्स ई एफ फोर साधारण अवस्था में रंगहीन एवं क्रिस्टलीय ठोस होता है। दूसरा जानना है इसका द्रवणांक 315 के होता है। तीसरा जानना है यह सिलिका के साथ संयोग करके जेनॉन ऑक्सी टेट्राफ्लोराइड बनाते हैं, जैसा कि समीकरण में दिखाया गया है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग जानेंगे इसके चौथे टॉपिक में कि जेनॉन हेक्साफ्लोराइड जो है वो हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया करके जेनॉन तथा हाइड्रोजन फ्लोराइड बनाते हैं, ठीक है। X E F six plus three H two is equal to six H F plus X E, ठीक है, ये इसका सूत्र था। चलिए आगे बढ़ते हैं आज के इस टॉपिक में। देखिए ये हम लोग का दो तीन टॉपिक अभी और बच गया इस टॉपिक में, तो उसको हम लोग कवर कर लेंगे आज के इस वीडियो में। तो आज का ये टॉपिक हम लोग का क्लियर होने के साथ साथ लेसन फाइव हमारा क्लियर हो जाएगा। चलिए यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया। आज आप अब हम लोग पढ़ेंगे देखिए जेनॉन ट्राईऑक्साइड के गुणों के बारे में, ठीक है। यहाँ पे देखिए ट्राईऑक्साइड है तो यहाँ पे ओ थ्री हो गया, जेनॉन ट्राईऑक्साइड के गुणों के बारे में। पहला गुण इसका है कि ये जो होता है जल में विलय होता है, जेनॉन ट्राईऑक्साइड जो होता है वो जल में क्या होता है, विलय होता है। दूसरा जानेंगे इसकी जलीय विलयन अस्थायी होता है। तीसरा हम लोग जानेंगे शुष्क अवस्था में मतलब ठंडी अवस्था में यह विस्फोटक के रूप में होता है, ठीक है, यह विस्फोटक के रूप में कार्य करता है। और चौथा और मेन टॉपिक इसमें जानना है कि जब कास्टिक क्षार के जलीय विलयन के साथ, जब कास्टिक क्षार के जलीय विलयन के साथ जेनॉन ट्राईऑक्साइड की अभिक्रिया कराई जाती है तो सोडियम हाइड्रोजन जेनेट आयन बनता है, ठीक है, जैसा कि इस सूत्र के द्वारा हमें दर्शाया गया है कि X E O three plus N A O H और ये निर्माण कर रहा है एन ए प्लस, यानी कि ये देखिए हमारा H X E O four dash sodium hydrogen, ठीक है, जेनेट आयन के बारे में, ठीक है। चलिए तो ये था हमारा इस सूत्र के द्वारा, हमारा समीकरण के द्वारा ये वाला टॉपिक क्लियर होता है। आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग को देखिए बहुत ही अच्छा टॉपिक वीवीआई टॉपिक पढ़ना है, इसको आप लोग वीवीआई करिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। क्वेश्चन हमारा है कि क्लैथरेट यौगिक यानी कि क्लैथरेट कंपाउंड किसे कहते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न है।
कि क्लैथरेट कंपाउंड क्या है, किसे कहते हैं। तो देखिए इसके आंसर को हम लोग जानेंगे आराम आराम से कि कभी-कभी उत्कृष्ट गैसों के अणु कुछ यौगिकों के क्रिस्टल जालक के छिद्र में, ठीक है, कभी-कभी उत्कृष्ट गैसों के अणु जो है वो कुछ यौगिकों के क्रिस्टल जालक के छिद्र में बंद हो जाते हैं और ऐसे बने यौगिक को क्लैथरेट यौगिक कहा जाता है, ठीक है। चलिए ये टॉपिक भी आप लोग का अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब आइए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं आज के टॉपिक में कितना टॉपिक हम लोग को पढ़ना है। चलिए ये हमारा लास्ट टॉपिक है, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा दोस्तों। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको यह वीडियो कैसा लगा। अब देखिए ये बहुत ही शानदार टॉपिक है, इसे भी वी आई करिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि उत्कृष्ट गैसों के प्रमुख उपयोगों को लिखें। तो अब जानेंगे सबसे पहले बारिश से उत्कृष्ट गैसों के बारे में और उनके उपयोगों के बारे में। तो यहाँ से बहुत सारे वस्तुनिष्ठ प्रश्न आप लोग के क्लियर होते जाएंगे, तो आप लोग अच्छे से इसे देखिएगा, ठीक है। पहला हम लोग जानेंगे उत्कृष्ट गैस में हम लोग सबसे पहले जानते हैं हीलियम के बारे में। पहला गैस हीलियम। अब देखिए इसका उपयोग क्या है, हीलियम का क्या क्या है, गुब्बारे तथा वायुयानों के टायरों भरने में। आपसे प्रश्न इस तरह से पूछा जाएगा कि गुब्बारों को उड़ाने में या भरने में गुब्बारे में किस गैस का प्रयोग होता है, तो हीलियम का। और दूसरा प्रश्न यहाँ से क्लियर होता है कि वायुयानों के टायरों में, जो हवा में वायुयान उड़ते हैं उनके टायरों में कौन सा गैस भरा जाता है, तो वहाँ पे भी हीलियम का नाम लेना है, ठीक है। तो यहाँ से दो ऑब्जेक्टिव भी क्लियर हुआ, अच्छे से पढ़ते जाइएगा। देखिए टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव भी आपका क्लियर होते जाएगा और प्लस लॉन्ग क्वेश्चन का भी। दूसरा हम लोग को जानना है हीलियम ऑक्सीजन के मिश्रण का उपयोग गोताखोर के द्वारा श्वसन गैस के रूप में किया जाता है। आपसे प्रश्न इस तरह से पूछेगा कि गोताखोर के द्वारा किन दो गैसों के मिश्रण का उपयोग किया जाता है या फिर गोताखोर किस गैस का उपयोग करते हैं, तो आपको वहाँ पे आंसर देना है हीलियम और ऑक्सीजन के मिश्रित गैसों का। तो दोनों को मिक्स करके वो ले जाता है गोताखोर, जो पानी के अंदर गोता लगाता है स्विमिंग वाला। तीसरा जानना इसमें कि प्रयोगशाला में निम्न ताप पर कार्य करने के लिए हीलियम का उपयोग शीतक के रूप में किया जाता है, ठीक है, मतलब प्रशीतक मतलब ठंडक के रूप में उसका प्रयोग किया जाता है। चलिए तो ये तीन टॉपिक आपका हीलियम वाला क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग जानेंगे दूसरे गैस के बारे में, ठीक है। दूसरा हम लोग का टॉपिक है नियॉन। आप जानेंगे नियॉन गैस की क्या-क्या भूमिका होती है। देखिए अब आप लोग का ऑब्जेक्टिव का भी टॉपिक क्लियर होगा यहाँ से। नियॉन बल्ब, नियॉन लैंप तथा नियॉन ट्यूब बनाने में, नियॉन का जो बल्ब होता है, जैसे हम लोग का जो विद्युत बल्ब होता है उसमें ज़्यादातर नियॉन गैस भरा होता है, नियॉन का लैंप भी होता है, और नियॉन ट्यूब बनाने में ट्यूब लाइट जो होता है उसको बनाने में, या मतलब साधारणतः याद रखना है हमें कि ट्यूबलाइट बल्ब या, या फिर जो भी जलने वाला ये सब लैंप वगैरह होता है ट्यूब लाइट वाला, उसमें किस गैस का प्रयोग किया जाता है, तो नियॉन गैस का। आर्गन भी आता है कहीं कहीं।
चलिए अगला हम लोग को जानना है, दोनों का मिश्रण होता है उसमें। और अगला दूसरा टॉपिक जानना है, नियॉन बल्ब का उपयोग वानस्पतिक उद्यानों को सजाने में होता है। वानस्पतिक उद्यानों को सजावट के रूप में किसका उपयोग होता है? नियॉन बल्ब का उपयोग होता है। चलिए अगला हम लोग पढ़ेंगे थर्ड टॉपिक इसमें कि नियॉन लैंप का, नियॉन लैंप का उपयोग हवाई पट्टियों को प्रदीप्त करने तथा हवाई अड्डे पर सांकेतिक लैंप के रूप में होता है। देखिए आप लोग सिग्नल वगैरह में देखते होंगे, वहाँ पे जो होता है हवाई अड्डे पर जो सिग्नल वाला टॉपिक होता है, ठीक है, वहाँ पे संकेतक के रूप में नियॉन लैंप का उपयोग होता है। तो ये था हमारा तीन टॉपिक नियॉन के बारे में, और चौथा भी एक और है, देखिए इसको भी पढ़ लेते हैं। नियॉन ट्यूब का उपयोग बगीचों या फुलवाड़ियों के सजावट करने में भी होता है, ठीक है। नियॉन का जो ट्यूब होता है, ट्यूबलाइट, उसका उपयोग हम लोग फुलवारियों को सजावट करने में करते हैं, ठीक है। अब हम लोग जानेंगे अगला टॉपिक ऑर्गन के बारे में, ठीक है। चलिए ऑर्गन के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। देखिए सबसे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था, सबसे पहला हीलियम पढ़ा, तो गुब्बारे वाला, दूसरा पढ़ा नियॉन। अब हम लोग जानेंगे ऑर्गन के बारे में। ऑर्गन का उपयोग देखिए विद्युत बल्ब में किया जाता है, अभी हम लोगों ने पढ़ा ऊपर में भी थोड़ा सा उसके बारे में। तो ऑर्गन का उपयोग विद्युत बल्ब में किया जाता है और इसके उपयोग करने से फिलामेंट की आयु क्या होती है, बढ़ जाती है, मतलब बल्ब जो है वो फ्यूज कम होता है, बहुत ही ज़्यादा टिकता है, ठीक है। और दूसरा हम लोग को इसमें जानना है कि एल्यूमिना का वैद्युत अपघटन करते समय निष्क्रिय वातावरण बनाए रखने के लिए किस गैस का प्रयोग होता है, ऑर्गन का उपयोग होता है। तो यहाँ से दो टॉपिक आप लोग का क्लियर हो गया दोस्तों। ऑब्जेक्टिव में पूछेगा कि अगर आपसे पूछ दिया कि विद्युत बल्ब बनाने में या विद्युत बल्ब में किस गैस का प्रयोग होता है ज़्यादातर, तो ऑर्गन का। और फिर आपसे अगर इस तरह से पूछ दिया कि एल्यूमिना का वैद्युत अपघटन करने में या उसके करते समय निष्क्रिय वातावरण बनाए रखने के लिए किस गैस का उपयोग होता है, तो ऑर्गन का, ठीक है। चलिए अभी इसमें दो तीन टॉपिक और जानना है हम लोग को। अब हम लोग जानेंगे क्रिप्टॉन के बारे में। जब जैसे कि हम लोग जाने कि निष्क्रिय गैसों में छः गैसों को रखा था हम लोगों ने, अब जानेंगे क्रिप्टॉन के बारे में क्या यूज़ है इसका। तो क्रिप्टॉन का यूज ये होता है दोस्तों कि इसका उपयोग उच्च दक्षता वाली विसर्ग नलियों के बनाने में होता है। उच्च दक्षता वाली विसर्ग नलियों को बनाने में क्रिप्टॉन का यूज होता है। फिर जानेंगे हम लोग पांचवा नंबर जेनॉन के बारे में। तो जेनॉन का उपयोग जो है वो विद्युतीय क्षय द्वीप बल्ब बनाने में होता है, जिसका उपयोग उच्च कोटि के फोटोग्राफी करने में होता है, ठीक है। और आज का लास्ट टॉपिक हम लोग का इस लेसन फाइव का, इस निष्क्रिय गैस वाले में रेडॉन के बारे में जानेंगे। बहुत ही वीवीआई टॉपिक है ये, इससे ऑब्जेक्टिव क्लियर कर लीजिएगा, एक दो एग्जाम में बन सकता है। कैंसर रोग के उपयोग में रेडॉन का उपयोग विकिरण चिकित्सा के रूप में किया जाता है। देखिए बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि कैंसर रोग के उपचार में किस गैस का प्रयोग होता है, तो याद रखना है दोस्तों किस गैस का, रेडॉन गैस का, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे वीवीआई करिएगा दोस्तों।
चलिए फिर आप लोग को एक और जानना है कि रेडियो रेडॉन का उपयोग जो है वो रेडियो सक्रिय अनुसंधानों में भी किया जाता है। तो आपका यहाँ से दो टॉपिक क्लियर हुआ, पहला कि रेडॉन का उपयोग कैंसर रोग के उपचार में किया जाता है और दूसरा रेडियो सक्रिय अनुसंधानों में भी किस गैस का उपयोग होता है, रेडॉन का, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों ये सेशन आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर रहा होगा। इसमें आज हम लोगों ने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया। तो आज हमारा इस CHEMISTRY का लेसन फाइव क्लियर हो गया INORGANIC का। तो अगले टॉपिक का इंतज़ार कीजिए और अगर आपने हमारे इस क्रैश कोर्स को, Dream Classes के क्रैश कोर्स को ज्वाइन नहीं किया है तो वो आप ज़रूर कीजिएगा। हमारी टीम आपकी पूरी वहाँ पे मदद करेगी और आपको बोर्ड एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी प्रिपरेशन करवा देगी, ठीक है, ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो thank you for watching this video. इसी तरह चैनल को सपोर्ट करते रहिए और बने रहिए Dream Classes पे। टेंथ और ट्वेल्थ के VIDEOS देखते रहिए और जनरल कंपटीशन के भी VIDEOS को फॉलो करते रहिए, ठीक है। Thank you for watching this video.